नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का solution with Rishabh YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में oneword substitution से रिलेटेड प्रैक्टिस सेट लिया है। इस प्रैक्टिस सेट में थर्टी क्वेश्चन कवर करेंगे। आप लोगों को जरूर बताना कि आप लोगों ने थर्टी में से कितना स्कोर किया है और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक से दो दिनों में मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए और आप सभी लोग जो है यूट्यूब चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यूट्यूब चैनल ज्वाइन करते ही आपको सभी वीडियोस की जो पीडीएफ होगी वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी और उसका पासवर्ड आपको चैनल के मेंबरशिप सेक्शन में आपको मिल जाएगा। जब आप सभी लोग चैनल को ज्वाइन कर लेंगे तो आपके यूट्यूब के होम पेज पे मेंबरशिप का ऑप्शन खुल जाएगा, तो उसमें आपको सभी वीडियोस की जो पीडीएफ का पासवर्ड होगा वो आपको मिल जाएगा। और पीडीएफ के लिए जो है आप लोग टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। लास्ट में आप लोगों ने थर्टी में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पे पहले आप विजिट किए, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला जो question, question number one, the absence of government in a country. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। एक ऐसी कंट्री जिसमें गवर्नमेंट की अनुपस्थिति हो, मतलब कि एक ऐसा देश जिसमें सरकार ना हो, तो उसको बोलते हैं अराजकता। तो यहाँ पे एनर्की, यहाँ पे इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। एक ऐसा देश जिसमें सरकार की अनुपस्थिति हो, मतलब गवर्नमेंट की अनुपस्थिति हो, उसको बोलते हैं अराजकता, एनर्की। यहाँ पे इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number two, short amusing story about some real person और इवेंट। तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। मतलब कि किसी वास्तविक व्यक्ति या फिर घटना के बारे में छोटी जो मनोरंजक कहानी होती है उसको हम लोग बोलते हैं किस्सा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा एनेक्डोट ऑप्शन यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। हिंदी में जो है किस्सा बोलते हैं। किसी वास्तविक व्यक्ति या फिर घटना के बारे में छोटी सी जो मनोरंजक कहानी होती है उसको बोलते हैं एनेक्डोट। ऑप्शन यहाँ पे बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। हिंदी में बोलते हैं किस्सा, ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number third, yearly return of the date of an event. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। किसी इवेंट की तारीख की जो वार्षिक वापसी होती है जिसको सालगिरह बोलते हैं, तो यहाँ पे एनिवर्सरी हो जाएगा। ऑप्शन यहाँ पे डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number four, deviation from common rule और स्टैंडर्ड और व्हाट इज नॉर्मल. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। मतलब कि सामान्य नियम या फिर मानक जो सामान्य है उससे विचलन, मतलब कि असाधारण। तो यहाँ पे अनॉर्मली यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे जो है सामान्य जो विचलन, सामान्य से विचलन मतलब कि असाधारण, तो यहाँ पे अनॉर्मली यहाँ पे इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगले जो question, question number five, a book और a work of art whose author is not known. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा।
मतलब कि एक ऐसी बुक या फिर एक ऐसी कला का जो काम है जिसका लेखक जो है ज्ञात नहीं है उसको बोलते हैं गुमनाम। मतलब कि तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा। एनोनम्स यहाँ पे इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। हिंदी में बोलते हैं गुमनाम। ऑप्शन यहाँ पे डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। अगला जो question, question number 6, one who wishes to destroy all established governments law and order. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। मतलब कि हो जाएगा जो सभी स्थापित सरकार के कानून और व्यवस्था को नष्ट करना चाहता है उसको बोलते हैं अनार्किस्ट। ऑप्शन यहाँ पे जो है ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, मतलब कि अराजक। तो यहाँ पे अनार्किस्ट ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। एक ऐसा व्यक्ति जो स्थापित सरकार के कानून और व्यवस्था को नष्ट करना चाहता है उसको बोलते हैं एनार्किस्ट, मतलब कि अराजक। अगले जो question, question number 7, that which happens once in a year, जो साल में एक बार होता है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं एनुअल, मतलब कि सालाना। ऑप्शन यहाँ पे बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। That which happens once in a year, मतलब कि जो साल में एक बार होता है उसको बोलते हैं एनुअल, मतलब कि सालाना। अगला जो question, question number 8, one that opposes other, एक जो दूसरे का विरोध करता है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं विरोधी। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा एंटोगनिस्ट। ऑप्शन यहाँ पे जो है ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। वन दैट अपोजेज अदर, एक जो दूसरे का विरोध करता है उसको बोलते हैं विरोधी, मतलब कि एंटोगनिस्ट। ऑप्शन यहाँ पे ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number 9, a medicine to cure the effect of poison, मतलब कि विष या फिर जहर के प्रभाव को दूर करने की जो औषधि होती है जिसको हम लोग जहर नाशक बोलते हैं। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा एंटीडोट। ऑप्शन यहाँ पे डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। विष या फिर जहर के प्रभाव को दूर करने की जो औषधि होती है उसको बोलते हैं एंटीडोट। ऑप्शन यहाँ पे जो है डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगले जो question, question number 10, loss of ability to understand speech, मतलब कि भाषण समझने की क्षमता का जो नुकसान होता है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं एफेजिया। ऑप्शन यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, मतलब कि वाचाघात जिसको बोलते हैं। अगले जो question, question number 11, one who abandons his religious faith, मतलब कि एक ऐसा आदमी जो अपनी धार्मिक अवस्था को त्याग देता है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं अपोस्टेट, मतलब कि धर्म त्यागी। ऑप्शन यहाँ पे बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। One who abandons his religious faith, मतलब कि एक ऐसा आदमी जो अपनी धार्मिक अवस्था को त्याग देता है उसको बोलते हैं अपोस्टेट, मतलब कि धर्म त्यागी। अगले जो question, question number 12, animals which live in water, मतलब कि ऐसे जानवर जो पानी में रहते हैं उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं एक्वाटिक, मतलब कि जलीय। ऑप्शन यहाँ पे बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। Animals which live in water, मतलब कि ऐसे जानवर जो पानी में रहते हैं उसको बोलते हैं एक्वाटिक। ऑप्शन यहाँ पे बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगले जो question, question number 13, someone chosen to जज and decide a disputed issue, मतलब कि किसी विवादित मुद्दे का न्याय करने या फिर निर्णय करने के लिए एक व्यक्ति को चुना गया है, उस व्यक्ति को क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं मध्यस्थ या फिर जज। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा आर्बिट्रेटर और आर्बिटर, दोनों यहाँ पे ऑप्शन करेक्ट हो जाएंगे। आपको एग्जाम में कोई एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, मैंने आपको पढ़ाने के लिए, समझाने के लिए दोनों ऑप्शन लिखे हुए हैं। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी और ऑप्शन ए, दोनों यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे, जिसका अर्थ होता है जज या फिर मध्यस्थ। ऑप्शन यहाँ पे ए बी करेक्ट हो जाएगा। अगले जो question, question number 14, a government by the nobles, मतलब कि जो रईसों की द्वारा जो एक सरकार होती है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं कुलीन तंत्र, मतलब कि अरिस्टोक्रेसी। ऑप्शन यहाँ पे जो है बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, मतलब कि जो रईस लोगों की सरकार होती है उसको बोलते हैं अरिस्टोक्रेसी, मतलब कि कुलीन तंत्र। ऑप्शन यहाँ पे बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगले जो question, question 15, the cessation of warfare before a treaty is signed, मतलब कि संधि पर हस्ताक्षर करने से पहले युद्ध की समाप्ति। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा एर्मिस्टाइज, ऑप्शन यहाँ पे बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, जिसको बोलते हैं युद्ध विराम। तो यहाँ पे the cessation of warfare before a treaty is signed, मतलब कि संधि पर हस्ताक्षर करने से पहले युद्ध की समाप्ति। तो यहाँ पे आर्मिस्टाइज ऑप्शन यहाँ पे बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, जिसको हिंदी में बोलते हैं युद्ध विराम। ऑप्शन यहाँ पे बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगले जो question, question number 16, one who practices self denial as a spiritual discipline, मतलब कि जो एक आध्यात्मिक अनुशासन के रूप में आत्मनिषेध का अभ्यास करता है उसको क्या बोलते हैं? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा एसेटिक, ऑप्शन यहाँ पे डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, मतलब कि सन्यासी, ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा। एसेटिक मतलब कि सन्यासी, ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number 17, killing और मर्डर फॉर पॉलिटिकल रीजंस, मतलब कि जो राजनीतिक कारण से हत्या होती है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं एसेसिनेशन। ऑप्शन यहाँ पे जो है ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। डबल एस और डबल एस दो बार आता है, आप लोग याद रखिएगा। अगला जो question, question number 18, science of the influence of the stars of human affairs, मतलब कि मानव मामलों पर सितारों का प्रभाव का विज्ञान जो होता है जिसको ज्योतिष शास्त्र बोलते हैं। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा एस्ट्रोलॉजी बोलते हैं। ऑप्शन यहाँ पे सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, मतलब कि मानव मामलों पर जो नक्षत्रों का प्रभाव का विज्ञान होता है जिसको ज्योतिष शास्त्र बोलते हैं। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा एस्ट्रोलॉजी, ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। अगले जो question, question number 19, science of universe with sun moon stars and planets, मतलब कि ब्रह्मांड का विज्ञान जिसको सूर्य चंद्रमा सितारों या फिर ग्रहों का जो विज्ञान होता है जिसको खगोल विज्ञान बोलते हैं। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा एस्ट्रोनॉमी। एस्ट्रोनॉमी मीन्स होता है खगोल विज्ञान, मतलब कि ब्रह्मांड, सूर्य, चंद्रमा, सितारों और ग्रहों का जो विज्ञान होता है जिसको खगोल विज्ञान बोलते हैं।
तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा एस्ट्रोनॉमी। ऑप्शन यहाँ पे बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number twenty, a person who does not believe in the existence of God, मतलब कि एक ऐसा आदमी जो ईश्वर के अस्तित्व पर विश्वास नहीं करता है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं अथीस्ट, मतलब कि नास्तिक। ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा। एक ऐसा व्यक्ति जो ईश्वर के अस्तित्व पर विश्वास नहीं करता है उसको बोलते हैं अथीस्ट, मतलब कि नास्तिक। ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number twenty one, an assembly of listeners, मतलब कि जो श्रोताओं की सभा होती है उसको बोलते हैं ऑडियंस, मतलब कि श्रोतागण। ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number twenty two, the life history of a man written by himself, मतलब कि स्वयं के द्वारा लिखा गया एक व्यक्ति का जीवन इतिहास जिसको बोलते हैं ऑटोबायोग्राफी। ऑप्शन यहाँ पे जो है बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। जो स्वयं के द्वारा लिखा जाता है उसको बोलते हैं आत्मजीवनी, मतलब कि ऑटोबायोग्राफी। ऑप्शन यहाँ पे बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number twenty three, a government by one person, मतलब कि एक व्यक्ति द्वारा एक सरकार जिसको बोलते हैं, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑटोक्रेसी। ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। A government by one person, मतलब कि एक व्यक्ति के द्वारा सरकार, उसको बोलते हैं ऑटोक्रेसी। ऑप्शन यहाँ पे सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question twenty four, one who is greedy, मतलब कि एक ऐसा आदमी जो लालची है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं अवेरिशियस। ऑप्शन यहाँ पे जो है ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, मतलब कि लालची, एक ऐसा आदमी जो लालची है उसको बोलते हैं अवेरिशियस। ऑप्शन यहाँ पे जो है ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, मतलब कि लालची। अगले जो question, question number twenty five, the state of being unmarried of a man, मतलब कि पुरुष के अविवाहित होने की अवस्था या फिर भाव, तो उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं बैचलरहुड। ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। The state of being unmarried of a man, मतलब कि पुरुष के अविवाहित होने की अवस्था या फिर भाव जिसको बोलते हैं कुंवारापन, बैचलरहुड। ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number twenty six, a person unable to pay his debts, मतलब कि एक ऐसा व्यक्ति जो अपने कर्ज का भुगतान करने में असमर्थ है, तो उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं बैंकरप्ट और इंसॉल्वेंट। यहाँ पे जो है दोनों ऑप्शन मैंने लिखे हैं, आपको ऑप्शन में जो है एग्जाम में कोई एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। मैंने आपको सिखाने के लिए, पढ़ाने के लिए दोनों ऑप्शन लिखे हुए हैं। एक ऐसा आदमी जो अपने ऋण मतलब कि अपने कर्ज का भुगतान करने में असमर्थ होता है, जो नहीं भर पाता है, उसको बोलते हैं बैंकरप्ट या फिर इंसॉल्वेंट। दोनों ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हैं। दोनों में से कोई एक ऑप्शन आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा, आप उसको सही कर सकते हैं जब आपको दोनों पता होंगे तभी। तो यहाँ पे दोनों ऑप्शन को आप याद रखिएगा।
अगला जो question question number twenty seven, a part of sea या फिर lake enclosed by a wide curve of the shore, मतलब कि समुद्र या फिर झील का एक ऐसा भाग जो तट के विस्तृत वक्र के रूप में घिरा हो, उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं बे, मतलब कि खाड़ी। ऑप्शन यहाँ पे जो है सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगले जो question, question number twenty eight, a stretch of sand या फिर stones along the edge of the sea या फिर लेक, तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। समुद्र या फिर झील के किनारे रेत या फिर पत्थरों का जो एक खंड होता है उसको क्या बोलते हैं? तो उसको बोलते हैं बीच। आप सभी को पता होगा, ऑप्शन यहाँ पे डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number twenty nine, a person who is fond of fighting, मतलब कि एक ऐसा व्यक्ति जो लड़ने का शौक करता है तो उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं लड़ाकू। तो बेलिकोज ऑप्शन यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। A person who is fond of fighting, मतलब कि फॉन्ड ऑफ का मतलब होता है शौक करना, तो यहाँ पे जिसको लड़ाई का शौक है उसको बोलते हैं बेलिकोज। ऑप्शन यहाँ पे जो है ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगले जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन जो है एंगेज्ड इन वॉर या फिर फाइट, मतलब कि एक ऐसा आदमी जो युद्ध या फिर लड़ाई में लगा रहता है उसको क्या बोलते हैं? तो उसको बोलते हैं बेलिजरेंट। ऑप्शन यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। एक ऐसा आदमी जो युद्ध या फिर लड़ाई में मतलब कि लगा रहता है उसको बोलते हैं बेलिजरेंट। ऑप्शन यहाँ पे जो है बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगले जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, यहाँ पे जो ए लिखा है इसकी जगह आप लोग वन लिख लीजिए। One who gives financial help to a school, hospital etcetera. ये क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है। मतलब कि वह आदमी जो स्कूल, अस्पताल आदि को वित्तीय सहायता मतलब कि फाइनेंशियल सेवा प्रदान करता है उसको क्या बोलते हैं? तो उसको वन वर्ड में क्या बोलते हैं आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है कि इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। और यहाँ पे आप लोग एक ही जगह वन लिख लीजिए, तो यहाँ पे टाइपिंग में मिस्टेक है, बाकी आप लोग देख लीजिए। थैंक यू फ्रेंड्स, आप लोगों ने थर्टी में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का आंसर आप लोग जरूर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और अपने दस फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। अगर आप चैनल पर पहले आप विजिट किए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।